दोस्तों, दुनिया में दो तरे के सांप होते हैं, एक होते हैं जहरीले वाले और दूसरा होता है बिना जहरीला वाला जहरीले वाले सापों के बारे में तो आईए मैं आपको बताती हूँ कि अगर किसी को साप कात ले तो आप उससे पहले ये बात हमेशा याद रखिए कि जब भी कोई साप काते तो आपको डर्ना नहीं है क्योंकि कई बार लोग डर्नने के वज़े से ही मर जाते हैं जहरीला साप कातने पर दातों के दो निशान होते हैं तो अगर उससे साप कात ले तो उसके बोड़ी पर कुछ ऐसा निशान बने तो इसका मतलब है कि साप जहरीला था लेकिन जादा निशान हो तो समझ जाना कि साप जहरीला नहीं था इसी तरह की इंट्रेस्टिंग वीडियो पानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बैड आइकन को प्लेस करें